दिल्ली NCR में 9 नवंबर को हुई बारिश के बाद हवा काफी हद तक साफ हुई है 11 नवंबर को ओवरॉल AQI 219 दर्ज किया गया बारिश से पहले दिल्ली का AQI 437 रिकॉर्ड किया गया था हाला कि दिल्ली के पर्यावरण मंत्री गोपाल राय ने बताया कि बारिश के बाद दिल्ली में लगबग 50% तक प्रदूशन कम हुआ है लेकिन इसका असर कब तक रहेगा ये कहना अभी मुश्किल है इसी के चलते 13 नवंबर से शुरू होने वाले और इवन स्कीम पर रोक लगा दी गई है दीपावली के बाद एयर क्वालिटी का रिव्यू किया जाएगा अगर बारिश का असर कम होता है तो आर्टिफीशल बारिश कराने पर विचार होगा इससे पहले दिल्ली में बढ़ते प्रदूशन को लेकर सुप्रीम कोट में सुनवाई हुई कोट ने दिल्ली सरकार को फटकार लगाते हुए कहा कि पिछले 6 साल से आपकी सरकार क्या कर रही थी प्रदूशन को लेकर हम नतीजे देखना चाहते हैं बीरो रिपोर्ट दानिक भासकर